हेलो दोस्तों, मैं स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Astha computer foundation में। तो फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे कि tally में Ledger kaise banate hain और Ledger से होता क्या है, Ledger किस प्रकार create किए जाते हैं। क्योंकि जैसे आप कंपनी बनाएंगे तो कंपनी बनाने के बाद आप गेटवे ऑफ tally ऑप्शन पे आ जाएंगे और यहाँ से आपको Ledger बनाने होते हैं। तो चलिए पहले हम देख लेते हैं कुछ Ledger कि Ledger जो बनते हैं उनके अंडर यानी ग्रुप क्या है। तो चलिए इसको हम थोड़ी देर के लिए tally को मिनिमाइज करते हैं और यहाँ से देखिए कुछ Ledger हम बना रखे हैं ऑलरेडी पहले से, ये हमने उनको देखिए ओपन कर लिया है। यहाँ पर देखिए Ledger नेम और दूसरा ऑप्शन हमारा है ग्रुप या अंडर, फ्रेंड्स एक ही होता है। और नेक्स्ट इधर ओपनिंग बैलेंस हमने डाल दिया है, यहाँ पर एग्जांपल में कुछ भी डाल दिया है। जैसे कि हम कोई एक कंपनी एस बी आई का Ledger बना रहे हैं तो एस बी आई फ्रेंड्स क्या है, प्रकार की बैंक है, तो इसको हम रखेंगे बैंक अकाउंट के अंतर्गत। जितनी भी बैंक के नाम है, जैसे एस बी आई है, पी एन बी है, आई सी आई सी आई है, तो ये सब क्या है, ये बैंक है प्रकार से। जब भी आप ये Ledger की tally में बनाएंगे तो इनको आपको रखना पड़ेगा ग्रुप या अंडर, एक ही चीज़ होता है फ्रेंड्स, तो आपको इनको बैंक अकाउंट के अंतर्गत रखना होगा। नेक्स्ट अगला ऑप्शन हमारा है कैश का। कैश का Ledger आपको कभी बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है tally में, क्योंकि दोस्तों जैसे ही आप कंपनी create करते हैं तो दो ऐसे जो दो Ledger हैं जो ऑटोमेटिक create हो जाते हैं। एक होता है हमारा कैश का और दूसरा होता है प्रॉफिट एंड लॉस का। ये दो Ledger आपको कभी भी create करने की ज़रूरत नहीं पड़ती tally में, क्योंकि tally जैसे आप tally में कंपनी बनाते हैं तो tally ये दो Ledger ऑटोमेटिक खुद प्रोवाइड कराती है। और नेक्स्ट है बिल। तो बिल क्या है, बिल को रखेंगे इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के अंतर्गत, क्योंकि दोस्तों जितने भी हमारे पास से खर्चे होते हैं उनको हम इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस के अंतर्गत रखते हैं, मतलब अप्रत्यक्ष खर्चे। जैसे हमने रेंट दिया किसी को, बिल दिया, सैलरी दी किसी पार्टी को या पर्सन को, तो ये सब इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस है। डेप्रिसिएशन है हमारा, टेलीफोन चार्ज है, एडवर्टाइजमेंट है, तो ये सब हमारे इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस हैं। नेक्स्ट हमारा है Ledger, जैसे कैरेज है, हमने कैरेज मतलब भाड़ा दिया तो भाड़ा हमारा डायरेक्ट एक्सपेंस में आएगा। वेजेस मजदूरी दी है तो मजदूरी भी हमारी क्या होगी, डायरेक्ट एक्सपेंसेस होगी। कमीशन अगर हमें कहीं से मिला तो वो होगा इनडायरेक्ट इनकम, क्योंकि जब कमीशन हमें मिलेगा तो हमारी आय बढ़ेगी, तो इसको हम रखेंगे डायरेक्ट इनकम के अंतर्गत। और फ्रेंड्स जब भी आप tally में कैपिटल का Ledger बनाएंगे तो कैपिटल को हमेशा कैपिटल अकाउंट में ही रखा जाता है। और नेक्स्ट हमारा है स्टेशनरी। स्टेशनरी का जो सामान फिक्स असेट होगा, अगर आप बिल्डिंग परचेज करते हैं या बनाते हैं तो बिल्डिंग आपकी क्या होगी, वो फिक्स असेट होगी। लैंड है यानी ज़मीन हमने ले ली, प्लांट ले लिया, कोई फर्नीचर बना लिया, तो मशीन खरीद ली, तो ये सब क्या है, फिक्स असेट्स हैं। क्योंकि इन संपत्तियों में लंबे समय बाद परिवर्तन होता है या ना होता हो, तो जो संपत्तियों में लंबे समय बाद परिवर्तन होता है या नहीं होता, उन्हें एक प्रकार से हम फिक्स असेट्स के अंतर्गत उनको रखते हैं।
इसी प्रकार अगर आप सेल के Ledger बनाएंगे तो आपको रखना पड़ेगा अंडर उसको सेल्स अकाउंट में। परचेज के Ledger बनाएंगे तो अंडर आप रखेंगे परचेज अकाउंट में। लोन के Ledger आप बनाएंगे तो रखेंगे लोन लिएबिलिटीज़ में। एंड प्रॉफिट एंड लॉस के Ledger ऑलरेडी बना रहता है और वो उसका अंडर हमेशा प्राइमरी ही रहता है। तो चलिए हम इस वीडियो में जान लेते हैं ये Ledger कैसे आप क्रिएट करेंगे tally में। यहाँ पर तो हमने आपको सिर्फ Ledger ये बना करके दिखा दिया है कि इनके अंडर क्या है और बैलेंस हमने एग्जाम्पल में कुछ भी डाल दिया है। अब इनको हम tally में कैसे क्रिएट करेंगे, तो चलिए एक एक Ledger हम बना के देख लेते हैं। यहाँ से इसको हम यहाँ से मिनिमाइज करते हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ पर लिखा है S B I, P N B, I C I C I, तो ये Ledger हम तीन बनाते हैं। उसके बाद नेक्स्ट के Ledger बनाएंगे। तो चलिए इसको हमने मिनिमाइज किया और यहाँ से tally हमने ओपन कर लिया है। तो दोस्तों tally देखिए ओपन करने के बाद Ledger आपको अगर क्रिएट करना है तो सबसे पहले आपको जाना पड़ेगा अकाउंटिंग इन्फो, जो अकाउंट्स इन्फो लिखा है इस ऑप्शन में आपको दोस्तों जाना है। और यहाँ पर जाने के लिए आप चाहे तो आप अपने कीबोर्ड से एरो के की से द्वारा जा सकते हैं, या फिर आप माउस से क्लिक करके जा सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर ए प्रेस करके भी जा सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर देखिए ए जो हमारा है वो डार्क बोल्ड करके दिखाया गया है। तो यहाँ पर हम एंटर करते हैं। इसके बाद हम जाते हैं, देखिए यहाँ पर जब अकाउंट्स इन्फो में हम जाते हैं तो यहाँ पर देखते हैं तीन ऑप्शन हमारे मेन हैं। एक हमारा है ग्रुप, दूसरा है Ledger और तीसरा है वाउचर टाइप्स का। और नेक्स्ट लास्ट ऑप्शन जो है क्विट्स। क्विट्स मतलब अकाउंट्स इन्फो से अगर आपको बाहर निकलना है तो आपको क्विट करना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम यहाँ Ledger के ऑप्शन पे जाते हैं और ग्रुप के बारे में हम बाद में बात करेंगे। तो हम Ledger पे गए हैं और यहाँ पर हमने कर दिया इंटर। जैसे इंटर करेंगे, अब देखिए इंटर जब किया तो Ledger में भी हमारी दो कैटेगरी आती हैं, एक सिंगल Ledger आता है, एक मल्टीपल Ledger आता है। तो इन लेजरों में डिफरेंस क्या है ये हम आपको बताएंगे। तो सबसे पहले सिंपल ले, सिंगल Ledger में हम जा करके एक Ledger बना के बता रहे हैं और मल्टीपल में भी बताएंगे, तो दोनों में अंतर क्या है वो भी हम आपको बताएंगे। तो सबसे पहले हम सिंगल Ledger में जाकर create ऑप्शन पे हम क्लिक करके या इंटर करते हैं यहाँ पर। तो देखिए हम Ledger क्रिएशन डायलॉग बॉक्स में आ गए हैं। फ्रेंड्स यहाँ पर हम बनाएंगे एस बी आई का Ledger. जैसे हमने एस बी आई लिखा यहाँ पर और लिख के जैसे इंटर करेंगे तो देखिए अंडर फील्ड में हम आ गए हैं। अब एस बी आई क्या है, प्रकार की बैंक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, देखिए जैसे ही हम अंडर फील्ड पे आ जाते हैं तो यहाँ पर देखिए साइड में एक लिस्ट ऑफ ग्रुप की एक लिस्ट आ जाती है हमारे सामने। और यहाँ से आपको बैंक अकाउंट सेलेक्ट करना है, तो आप एरो की से जाके बैंक अकाउंट ले सकते हो, या फिर आप माउस से क्लिक करके ले सकते हो, या फिर आप वहाँ पर जाइए और इंटर कर दीजिए, बैंक अकाउंट लेके इंटर कर दीजिए। जैसे इंटर करेंगे तो देखिए यहाँ पर अंडर बैंक अकाउंट ऑटोमेटिक आ गया है।
अब यहाँ पर अकाउंट नंबर क्या है, जो भी आपका अकाउंट नंबर है यहाँ पर फिल कर लीजिए। इसके बाद नेक्स्ट अगला ऑप्शन है आईएफएससी कोड जो भी हो बैंक का, आप वो यहाँ पर फिल कर लीजिए। और अगला ऑप्शन हमारा है ब्रांच, यानी ब्रांच आपकी क्या है वो आप भर लीजिए यहाँ पर। और चेकबुक अगर आपकी इशू हो रही तो आप चेकबुक ऑप्शन यस कर लीजिए यहाँ पर, और दोनों ऑप्शन को यस करना है, नहीं तो आपको स्किप करके आगे बढ़ जाना है। तो हम यहाँ पर इंटर करते हैं और यहाँ पर एड्रेस फिल कर देते हैं, इंटर करेंगे। नेक्स्ट अगले ऑप्शन पे आगे कंट्री, कंट्री आप इंडिया आप सेलेक्ट कर लीजिए। स्टेट जो भी आपका है वो ले लीजिए, जैसे हमने यूपी ले लिया यहाँ पर। पिन कोड नंबर आप कुछ भी भर सकते हैं यहाँ पर। और नेक्स्ट अगला ऑप्शन आता है यहाँ पर ओपनिंग बैलेंस का, तो यहाँ बैलेंस में हम कुछ भी डाल सकते हैं, जैसे हमने फोर थाउजेंड डाल दिया, एंटर कर दिया। जैसे एंटर करेंगे तो देखिए एक Ledger हमारा क्रिएट हो गया। इसी प्रकार अगला Ledger अगर आपको बनाना है, जैसे पी एन बी लिख दिया हमने, एंटर कर दिया यहाँ पर पी एन बी लिख कर, तो पी एन बी भी एक प्रकार की बैंक है, तो इसको अंडर हम बैंक अकाउंट रखेंगे। यहाँ पर अकाउंट नंबर आप भर सकते हैं, कुछ भी जो भी आपका अकाउंट नंबर है आप फिल कर दीजिए। इसके बाद I F C code डाल दीजिए। सेम उसी तरह आपको बनाना है और एड्रेस आपको यहाँ फिल कर देना है। इसके बाद नेक्स्ट आके नीचे यहाँ पर बैलेंस आप कुछ भी डाल दीजिए और इंटर कर दीजिए। तो दो Ledger हमारे देखिए क्रिएट हो गए हैं, एक एस बी आई का हो गया है, एक पी एन बी का हो गया है। अब इसके बाद अगला ऑप्शन जो है हमारा, हम आपको बताते हैं कि दोनों में डिफरेंस क्या है। देखिए फ्रेंड्स, अभी तो हमने सिंगल Ledger से यहाँ पर Ledger बनाया, क्रिएट ऑप्शन से जाके यहाँ पर बनाया दो Ledger, लेकिन अब हम यहाँ पर देखिए मल्टीपल में अगर जाते हैं, मल्टीपल में गए हैं देखिए, और यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन आता है यहाँ पर लिस्ट ऑफ ग्रुप का, और यहाँ पे लिखा ऑल आइटम्स। यदि आप ऑल आइटम्स लेकर यहाँ पर इंटर करते हैं तो आप जिस Ledger को जिसके अंडर चाहें उसके अंडर रख सकते हैं। अगर आप ऑल आइटम नहीं लेते हैं तो आप जिस Ledger को जिसके अंडर चाहें उसके अंडर नहीं रख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको ऑल आइटम लेना पड़ेगा। जैसे मान चलिए हम यहाँ पर बैंक अकाउंट ले लेते हैं, बैंक अकाउंट ले लिया और यहाँ पर हम बिल का Ledger बनाते हैं। यहाँ पर लिख दिया हमने बिल, और अंडर हमको रखना है इसको इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस। तो जैसे इंटर करेंगे तो देखिए ये आपका अंडर फील्ड पे नहीं रुकेगा बल्कि ओपनिंग बैलेंस पे आ जाएगा। तो इसलिए आपको यहाँ पर ज़रूरी है कि ऑल आइटम लीजिए। ऑल आइटम लेने से आप जिस Ledger को जिसके अंडर चाहते हो रख सकते हो। देखिए आप यहाँ पर आपका कर्सर रुक गया है, अब यहाँ पर आप आई प्रेस करके इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस लेकर के एंटर कर दीजिए, तो आपका देखिए इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस आ जाएगा। और यहाँ पर आप कुछ भी बैलेंस डाल दीजिए और इंटर कर दीजिए, तो आपका बिल रेंट का जो भी बिल का Ledger है वो आपका बन जाएगा। देखिए, लेकिन इसमें ये फ्रेंड्स प्रॉब्लम होती है कि इसमें सारे Ledger जब बन हो बन जाएंगे तभी आपके सेव होंगे और सिंगल Ledger में ऑटोमेटिक सेव होते रहते हैं। तो आगे के जो Ledger है फ्रेंड्स हम अगले पार्ट में आपको बताएंगे। इस वीडियो में हम इतना ही बताएंगे आपको, और अभी और Ledger बनाने हैं वो नेक्स्ट पार्ट में बताएंगे। तब तक के लिए फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।